नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मध्य प्रदेश के हरदा में पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट से 11 लोगों की मौत हो गई, 217 लोग घायल हो गए। इनमें फैक्ट्री के इक्यावन मजदूर शामिल हैं। तिहत्तर लोग अलग-अलग अस्पतालों में भर्ती हैं। अड़तीस घायलों को हरदा से रेफर किया गया। अब तक पंचानवे लोगों को अस्पताल से डिस्चार्ज किया जा चुका है। हरदा जिला अस्पताल में भर्ती मजदूर संदीप ने बताया कि हादसे के वक्त फैक्ट्री में 20 से 25 मजदूर भी थे। जिस बेसमेंट में बारूद रखा था और मजदूर काम कर रहे थे, उसका मलबा हटाया जा रहा है। इसके लिए वाराणसी से नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स की 35 सदस्यों की टीम आई है। मंगलवार देर रात तक दो घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया। इक्यावन गंभीर घायलों को भोपाल, इंदौर और नर्मदापुरम रेफर किया गया। कई अब भी लापता है। एनडीआरएफ मलबे में दबे लोगों को निकालने में जुटी है। हालात का जायजा लेने मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव बुधवार को हरदा जाएंगे। हरदा में फैक्ट्री के आसपास बने साठ घर जल गए। एहतियातन सौ से ज्यादा इमारतों को खाली करा लिया गया। हरदा एसडीएम केसी परते का कहना है कि फैक्ट्री अनफिट थी। फैक्ट्री मालिक राजेश अग्रवाल, सोमेश अग्रवाल और रफीक खान को रात करीब नौ बजे राजगढ़ जिले के सारंगपुर से पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इनके खिलाफ हरदा सिविल लाइन थाने में केस दर्ज किया गया है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।